पढ़ेगी पानी की जिससे उसकी साथ पुष्टें कांप जाएगी और पाकिस्तान प्यासा मर जाएगा इसे रिपोर्ट में आपको दिखाते हैं आखिर कैसे तुम्हारे पाकिस्तान में सेलाक के वो तुपान पर बादरे कि तुम से लिवट नहीं पाओगे और वो चाहे तो पानी को रोक कर तुभी प्यासा मार दे इन डेमों के बाद अग थे उनके भाग और चलिए शुरू करते हैं आज का विशिश इनी खबरों के साथ पाकिस्तान पर पानी की मार पाक में मचेगा पानी का हाहा का बूद भूद को तरसेगा पाकिस्तान प्यास से तरपेगा पाकिस्तान बें पानी निकलेगी पाकिस्तान की जान पाकिस्तान बन जाएगा गबरिस्तान हिंदुस्तान की तैारी हो चुकी है पूरी टर्रिस्तान के खिलाफ सक्त किले बंदी जरूरी अब चुन चुन कर होगा पूरा हिसाब प्यासा मरेगा पाकिस्तान पास कोई हल नहीं है अलावा इसके के नए डैम बनाओ मैं आज तुम्हारे सामने ये बात तुक के साथ रखना चाहता हूँ और इन साहब्स को भी मैं इस बात का एसाथ दिलाना चाहता हूँ कि खुदारा इस बात को सियासी मत सौजना आएंदा आने वाले वक्त में लोगे दुसरे का गडा गडा़ेंगे पानी के लिए और प्यूंके पानी का मसला सबी मोता चला जा रहा है भारत तुम्हारे पानी ओपर मैं डैम बना रहा है अब पानी की एक-एक बूद के लिए तरसेगा पाकिस्तान में अब पानी के लिए हाहा कार मचने वाला है बोली की जगए गोली से बात करने वाले पाकिस्तान पर अब पानी की मार पढ़ने वाली है पाकिस्तान की गर्दन पर अब बाद का फंडा कसने वाला है जिससे पाकिस्तान प्यासा मरेगा क्योंकि भारत सरकार ने कश्मीर के उज्ज से जाने वाले पानी को रोकने की योजना तयार कर दिया है जल संसाधन मंत्राले ने उज्ज से पाकिस्तान को जाने वाले पानी को बाद बना कर रोकने की योजना पर काम शुरू कर दिया है पाकिस्तान चला जाता है ऐसे में अब इस पानी को रोकने के लिए सरकार ने कमर कसली है आज जो लोग यह कहते हैं कि कालाबाग डैम नहीं बनेगा हमारी लाशों पर बनेगा वो स्यासत कर रहे हैं पाकिस्तान के अबाग से कोई जिच्चस भी नहीं नहीं है उन्हें पाकिस्तान के अबाग से वी नहीं है पाकिस्तान के मुस्तविश्य पर लिए पाकिस्तान को अब सजा मिलेगी पाकिस्तान अब प्यासा मरेगा जमीन की बारूत की खेती करने वाला पाकिस्तान अब पानी की एक एक बूद के लिए तरसेगा पाकिस्तान में अब पानी के लिए हाहा कार मचने वाला है बोली की जगे गोली से बात करने वाले पाकिस्तान पर अब पानी की मार पढ़ने वाली है पाकिस्तान की गर्दन पर अब बाद का फंडा कसने वाला है जिससे पाकिस्तान प्यासा मरेगा क्योंकि भारत सरकार ने कश्मीर के उज्ज से जाने वाले पानी को रोकनी की योजना तयार करने इन बारिशों के पानी तो महफूस करके पाकिसान के लोगों तो पीने का पानी परांग करना है और पाकिसान के 22 क्रोड अवां का मुस्तफ बिलिक से वापता है तो खुदारा पाकिसान में रेफरेंडम कर पादो इलेक्शन से ज्यादा जरूरी तालाबाग डैमपर रेफरेंडम है हम ये चाहते हैं कि तालाबाग डैमपर अवां फैसला करें जल लोगों के 22 क्रोड अवां के मुस्तफ बिलिक सब्सक्राइब नहीं डाला चाहिए जल संसाधन मंत्राले ने पुझ जसे पाकिस्तान को जाने वाले पानी को बाद बना कर रोकने की योजना पर काम शुरू कर दिया है आम दिनों में रोजाना तीन क्यूसक जबकि मौनसून में रोजाना एक लाख क्यूसे पानी पाकिस्तान चला जाता है ऐसे में अब इस पानी को रोकने के लिए सरकार ने कमर कसली है ये नितिन गडगरी जी ने मुझे निर्देश दिया कि आप जाके मिटिंग करें एक वार जमो कस्मीर की सरकार से मैंने बात भी कियों से उज में एक डैम बनेगा डैम की एनोसी जमो कस्मीर सरकार को चाहिए वो थोड़ी प्रॉबलम आ रहे थी तो हमने कहा भी जमो कस्मीर में भी पीने के पाणी की प्रॉबलम है पाणी पाकिस्तान जा रहा है वो हमें रोकना चाहिए मैं पाकिस्तान की हुकमत से पाकिस्सान के मुझणिर हल्पों से ये बात करना चाहता हूं, कि देखो इसकी पाकिस्तान की बका खत्रे में पाकिस्सान का पानी भारत मुझत्गिल रोग रहा है मामला है तालावाव प्डेम ये कोई एक सूबे का मामला नहीんだ इस पाकिस्तान की बाइस करोड़ अवाम के पानी का मामला है और अगर यह कोई सुबाई मामला होता, तब यह पिने के पानिकी समस्या कशमीर को भी हो रही है लेकिन अब बाद बनाकर पाकिस्तान जाने वाले पानी को रोका जाएगा बाद बनाने के तयारी शुरू हो गई है इसके लिए मैं गवाल ने दावा किया है कि हम अपने हिस्से का पानी रोकने की भरपूर कोशिश कब रहे हैं जो उजपे डैम बनेगा उससे भी पानी आएगा और जो हमारा रावी से भी और ब्यास से भी पानी जाता है सरकार के इस कदम से अब देश के कई हिस्सों में खास कर राजस्थान में पानी की किल्ट से काफी हद तक लोगों को निजात मिलेगी और नापाक चाल चलने वाले पाकिस्तान को उसकी आवकाद पता चलेगी मतलब क्यासा मरेगा पाकिस्तान रामग बैस्जी मीडिया बीकानेर